Hip replacement surgery के बाद टांग का छोटा बड़ा हो जाना, क्या ऐसा हो सकता है? I am sure आपने सुना होगा इस बारे में कि कुछ लोगों की टांग लंबी हो जाती है, कुछ लोगों की टांग छोटी हो जाती है। और जब ऐसा होता है तो आप कितना भी अच्छा इम्प्लांट डलवा लो, किसी भी टेक्निक से उस surgery को करा लो, you will not be happy after the surgery. Hello friends, मेरा नाम Dr Pankaj Walecha है और मैं दिल्ली में एक hip and knee replacement surgeon हूँ। और मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि टांगों को बराबर रखने के लिए हम क्या-क्या एफर्ट्स लगाते हैं, हम कैसे इंश्योर करते हैं कि आपकी Leg length इक्वल रहे, और अगर आपकी Leg length इक्वल नहीं है surgery के बाद तो कब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है और कब आपको इसे अपने सर्जन के साथ डिस्कस करना चाहिए। आइए फ्रेंड्स जानते हैं leg length difference after hip replacement surgery के बारे में। हम जब आपका टीएचआर करते हैं तो इस बोन को क्लियर करके इसके अंदर ये मेटल का कप लग जाता है, ठीक है। और हम जब आपको इम्प्लांट डालते हैं फीमर के अंदर तो वो ऐसे जाके अंदर चला जाता है, ओके। और इस स्टेम के अंदर हम ये बॉल लगा देते हैं। अब समझो कि ये वाला जो मैंने बॉल लगाया इसको हम आगे पीछे कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन कि हमें कितनी आपकी Leg length चाहिए। कैसे हम टांग की लंबाई को कंट्रोल करते हैं, हम क्या करते हैं, surgery से पहले आपकी टांग की लंबाई मेजर करते हैं, तो कितनी छोटी है आपकी टांग और उसको हमें कितना लंबा करना है, एक centimetre करना है, डेढ़ centimetre करना है। तो एक लिमिट होती है हम जितने आपकी टांग को लंबा कर सकते हैं। ये पेल्विस है, ये थाई बोन है, ये अपना हिप जॉइंट है, करेक्ट। तो अगर किसी वजह से मेरा स्टेम ऐसे रह गया तो अब देखो मेरी टांग लंबी हो गई, ठीक है ना। ये मैंने उसको अंदर सिंक किया तो छोटी हो गई, ये मेरा स्टेम बाहर रह गया तो लंबी हो गई। तो एक तो ये एरिया हो गया जहां से टांग लंबी छोटी हो सकती है। दूसरा हुआ कि मैंने जो हेड लगाया ये हेड अंदर तक भी जा सकता है, ऐसे आप देख रहे हो ये अंदर तक घुस गया कितना, ये इतना अंदर गया, ठीक है। और अगर ये इतना अंदर जाने वाला हेड नहीं है तो ये ऊपर भी रह सकता है, ठीक है। ये हेड इतना अंदर नहीं गया जितना ये वाला हेड अंदर गया था। तो अगर ये हेड ज़्यादा अंदर जाता है तब भी मेरी टांग लंबी छोटी ऐसे हो सकती है। और इसके लिए surgery से पहले की प्लानिंग, आपकी टांग में एक्चुअली कितनी छोटापन आपके हिप जॉइंट की वजह से है और कितना छोटापन pelvic tilt की वजह से है, ये सब हमें surgery से पहले देखना पड़ता है। यानी कि अगर मैं आपको बताऊं, समझो अब ये मैंने आपका hip replacement किया और मेरा पेल्विस सही है तो मेरी टांग की लेंथ सही है, मेरा स्टेम अपनी जगह तक गया हुआ। समझो मेरा पेल्विस पहले नीचे की तरफ टिल्टेड था तो ये देखो मेरी टांग नीचे लंबी हो गई ये वाली, ठीक है। और मेरा पेल्विस ऊपर की तरफ टिल्टेड था तो मेरी टांग छोटी हो गई है। लेकिन ये वाला छोटा बड़ापन करेक्ट हो जाता है क्योंकि ये जैसे जैसे मसल में ताकत आएगी ना, आपका pelvic tilt ये तराजू की तरह होता है, इधर मसल जो है वो वीक है, इधर मसल नॉर्मल है, तो तराजू ऊपर या नीचे की तरफ रहता है। जैसे ही मसल में पावर इक्वल होती है तराजू इक्वल हो जाता है। और जब ये इक्वल हो जाता है और आपके हिप जॉइंट पे आपकी टांग की लंबाई नहीं बढ़ाई गई तो लेंथ इक्वल हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी लेग की लंबाई यहां से छोटी लंबी है और आपका पेल्विस सीधा है तो बहुत मुश्किल है वो करेक्ट हो। अगर हिप जॉइंट के अंदर स्टेम ऊपर रह गया या हेड लंबा लग गया तो जो वो Leg length की discrepancy होती है वो करेक्ट नहीं होती है बाद में। अगर आपको दोनों तरफ की डिजीज है, दोनों तरफ आपके हिप जॉइंट में प्रॉब्लम है, तो जब दूसरी साइड आपके सर्जन करेंगे तो उसको इक्वलाइज किया जा सकता है। एक साइड में टेंशन की बात नहीं है, जब दूसरा होगा इक्वल हो जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर एक centimetre के अंदर का ही फर्क है तो हमारी बॉडी उसको एडजस्ट कर जाती है, हमारी pelvic tilt से वो एडजस्ट हो जाता है और लॉन्ग रन में प्रॉब्लम नहीं देता। सो आई होप फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको पता लगा होगा कि टांग का लंबा होना छोटा होना पॉसिबल है, hip replacement surgery के बाद और उसको surgery के दौरान करेक्ट किया जा सकता है, उसका ध्यान रखा जा सकता है और आपकी दोनों लेग्स को बराबर किया जा सकता है। If you found this video useful then you can subscribe to my channel and watch more such videos about hip replacement surgery. Thank you for watching and I will see you in the next video now.